स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आए हैं। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने मंगल ग्रह पर मनुष्यों को भेजने की योजना बनाई है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें आप लोग। तो शुरुआत करने जा रहे हैं आपके सामने हम। पहले हम इसमें आपको बता देते हैं कि मंगल का सामान्य परिचय। मंगल की भूमि लाल है, इसलिए मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इस पर आयरन ऑक्साइड की अधिकता मिलती है। जैसे पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन होता है, उसी प्रकार मंगल पर भी ऋतु परिवर्तन होते हैं। और आपको बताएं हम, सौर मंडल में आठ ग्रह हैं और पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन संभव हो पाया है। इसी प्रकार जीवन की नई तलाश की जा रही है, यानी कि मंगल ग्रह पर। और लेकिन आपको बताएं हम, मंगल ग्रह पर जो भूमि के नीचे यहाँ पर पानी है वह हिम के रूप में पाया जाता है। इसका सर्वे किया था नासा के द्वारा, जिसमें ये पता चला था कि यहाँ पर जो पानी है वह हिम के रूप में है। और आप इसमें आगे लिखा है कि 2035 तक अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी यानी कि नासा मनुष्य को मंगल पर उतारने की तैयारी कर रहा है। यानी कि बिल्कुल स्पष्ट रूप से ये कहा गया है कि 2035 तक अमेरिकी अंतरिक्ष संगठन यानी कि नासा मनुष्यों को मंगल पर उतारने की तैयारी कर रहा है। यानी कि 2035 तक सभी लोगों का सपना पूरा हो जाएगा, यानी कि सभी लोग इस पे जा सकते हैं मंगल ग्रह पर और उसको देख सकते हैं। इसमें आगे लिखा है कि पृथ्वी से करीब 22 करोड़ किलोमीटर दूर इस ग्रह पर पहुंचना और आना आसान काम नहीं है। ये बात भी नासा के द्वारा स्पष्ट रूप से बताई गई है। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी एक खुशखबरी है कि नासा जो है 2035 तक मनुष्यों को मंगल पर उतारने की योजना बना रहा है। इसलिए आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें। और इसके बाद इसमें लिखा है कि मनुष्य रहित यान मंगल पर पहुंचने के लिए न्यूनतम सात महीने का समय लगता है।
जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि 2014 में पृथ्वी से यानी कि भारत ने जो है मंगल यान भेजा था। जैसा कि आप लोग परिचित होंगे इस पॉइंट से कि पृथ्वी से भारत देश ने यानी कि मंगल पर मंगल मिशन भेजा था। इसलिए इसमें पॉइंट ये लिखा है कि मनुष्य रहित यान मंगल पर पहुंचने के लिए न्यूनतम सात महीने का समय लगता है, क्योंकि उस यान को भी सात महीने का समय लगा था। और इसमें आगे लिखा है, लेकिन मनुष्य युक्त यान में नौ महीने का समय लगेगा। यानी कि अगर आपको मंगल ग्रह पर जाना है तो आपको जो है नौ महीने का समय लगेगा मंगल ग्रह पर पहुंचने में। और इसमें आगे लिखा है कि इससे कार्यकुशलता में वृद्धि होगी। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि नए नए माध्यम बनते जा रहे हैं, नासा के माध्यम से वैज्ञानिक इसमें रिसर्च कार्य कर रहे हैं, जिससे उनको सफलता मिल रही है। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप लोग नए हैं हमारे इस चैनल पर तो आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें। और देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।